हेलो दोस्टों स्वागत आपका फिर से नीव ब्लोग में और अभी हो रहा है दोस्तों बारिस अभी घर से बाहर निकले हैं सुबा को खुब तेज बारिस हुआ है और अभी में बारिस हुए रहा है कतारे बगान के पास जो सुरसेधाम मंदिर है बड़ा सा सीवलिंग उसी क पास जो नदी है सूरने का नदी वहीं पर अभियम हैं बोलेंग सो नदी उधर है अभी हम इधर बगां तरफ है देखिए पीछे सूरने का नदी और यह नदी पहले कुछ था और अब कुछ हो गिया है पहले बहुती साप पानिया पर बहता था इस नदी पर और यहां पर पहले हम नहाने के लिए आते थें कब आते थे जब हम पांचो क्लास में पढ़ते थे थे ना पांचो छटा क्लास में तो अब अपना फ्रेंड लोगों के साथ इस नदी में नहाने के लिए आते थे और अभी देखिए पानी गंदा हो गया पहले कूछ था अभी कुछ हो गया है और आप लोगों पाता है आप लोग कभी देख्ञें हो तरफ हम आया है और सुबह को चार बज़े से पूरा दीन पर पानी बरसा है खुब तेज बारी सुबह है और यह देखिए स्वर्नेखा नदी अब पानी थोड़ा सा अभी बढ़ गिया है तक अभी बारिस हुआ है ना दो दिन से और आज तो लगस्तार सुबह से जो पानी आया है जिसके कारण से पानी आपा ज्यादा भर गिया है तो देखिए लड़का लोग भी कुछ-कुछ वहां पर आया है वहां पर अपना सेल्फी फिल ले रहा फोटो घिचा रहा है इधर भी है और कुछ इधर सिली पास बेठल है और अभी साम का पांच बज़ रहा है और अभी छुटा है तब जाके अब इस तरह हमाए है तो दिमाग फ्रेस करने के लिए इधर माए थे सान जाग ढूमने पर आपको पता है कि यहां पर मेला भी लगता है कार्तिक पुनिमां में आप लोग देखे होंगी घुमे Oops यह बहुत दूर के जो लोग यहां घ्मार नहीं जानते हैं तो आपको बता देक हैं यहां पर मेला भी लगता है जगा पहर सो के जानते कि मेला लाफ प्थो दौस्ते भीयार रखते था तो दोस्तों बस अभी रखते हैं मिलते आपसे फिर से नेक्स्ट ब्लोग में नीरोचक नीरवचर नी ब्लोग साथ बाई बाई जय माता दी बंदे मातरम भारत माता की जय